सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस वीडियो में। और आज इस वीडियो में आ, मेरे पीछे देख सकते हैं आप, ये है टाटा की Nexon और ये XM वेरिएंट है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं जिस फीचर के बारे में आप सभी को बताने जा रहा हूँ उसे बोलते हैं HHC, जिसका फुल नेम है Hill Hold Control. ये फीचर तब काम आता है जब आ, मैं एग्जांपल बताऊं तो आप किसी स्लोप वाले कंडीशन पे रहते हैं जहां पर आपके जो ब्रेक वाला पेडल है उसे उसके ऊपर से पाँव हटाते साथ गाड़ी पीछे होने वाली रहती है, उस कंडीशन में ये Hill Hold Control वाला फीचर जो है काम आता है। तो आज इसी फीचर के बारे में हम काफ़ी विस्तार में हम बात करने वाले हैं। So welcome back to the channel everyone, this is Prakash Mahant and you are watching PMs Motography. तो अगर आज का ये वीडियो आपके किसी काम आता है तो मेरा चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं ऐसे ही ऑटोमोबाइल से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ। और आपको कुछ भी क्वेरीज होंगी तो बिल्कुल मुझे instagram पर मैसेज करके पूछ सकते हैं, सर्च करें Prakash Mahant. तो चलिए अब इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो ये टाटा की Nexon है, इसका XM पेट्रोल वेरिएंट है। हालांकि ये Hill Hold Control वाला जो फीचर है वो Tata Nexon के बेस मॉडल से ही मिलती है, बट हमारे पास XM मॉडल है तो हम आपको XM मॉडल का Hill Hold Control वाला फीचर दिखाएंगे। तो हम पहले अंदर चलेंगे, उसके बाद इस फीचर को मैं आपको प्रैक्टिकली एक्सेस करके दिखाऊंगा। तो चलते हैं इस गाड़ी के अंदर।
तो दोस्तों ये सही जगह है Hill Hold Control को आपको आ, सामने प्रैक्टिकल करके दिखाने का। तो इधर देख सकते हैं स्लोप इस साइड है और इस साइड चढ़ाई है, ये देख सकते हैं। और ये रही हमारी Tata Nexon. तो अंदर चलते हैं, फिर आपको इसे मैं एक्सेस करके दिखाता हूँ इस फीचर को। तो अभी हम ढलान वाले एरिया में हैं। तो इस फीचर के बारे में और भी कुछ कुछ चीज़ें आपको बता देता हूँ कि जब इंजन ऑन रहेगा और गाड़ी न्यूट्रल रहेगी उस समय ये फीचर जो है काम नहीं करेगा। जब आप इस गाड़ी को गियर में रखेंगे सिर्फ उसी टाइम पे ये फीचर जो है काम करेगा। तो अब हम गाड़ी को सबसे पहले शुरू करते हैं। तो देखिए हैंड ब्रेक इंगेज्ड है, हम गाड़ी को शुरू करते हैं। बिना टाटा की गाड़ियों में बिना क्लच दबाए इंजन जो है ऑन नहीं होता है। क्लच दबाएंगे, ये देख सकते हैं, अब दिखा देता हूँ, क्लच नहीं दबाए और ये चाबी घुमा रहा हूँ तो ऑन नहीं हो रही है। जैसे मैं क्लच दबाता हूँ फिर चाबी घुमाता हूँ और ये देख सकते हैं गाड़ी जो है ऑन हो गई है। तो अभी मैं हैंड ब्रेक हटाता हूँ, अभी न्यूट्रल है गाड़ी, ये देख सकते हैं। और ये ब्रेक छोड़ रहा हूँ तो गाड़ी सीधे पीछे जा रही है, ये देखिए सीधे पीछे जा रही है क्योंकि ये न्यूट्रल है। और जैसे ही मैं फर्स्ट गियर में डालता हूँ फिर इसका जो Hill Hold Control वाला फीचर है वो ऑन हो जाता है। और एक ज़रूरी बात बताना चाहूँगा दोस्तों इस हिल होल्ड फीचर के बारे में कि जब भी गाड़ी का कोई भी दरवाज़ा खुला रहेगा, यहाँ पर साइन दिखाएगा, और जब भी ये खुला रहेगा और उस वक्त पे ये जो Hill Hold Control वाला फीचर है वो ऑन नहीं होएगा। जब तक इसका भी प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ, जब तक दरवाज़ा सारे लॉक नहीं होंगे तब तक ये फीचर काम नहीं करेगा। एक बार प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ। जैसे कि गाड़ी फर्स्ट गियर में है और दरवाज़ा ओपन है, ये देखिएगा मैं ब्रेक से पाँव हटाऊंगा तो गाड़ी पीछे खिसकेगी। यहाँ पे देखिएगा ये देखिए गाड़ी सीधा पीछे हो रही है, ये देख सकते हैं, क्योंकि दरवाज़ा खुला हुआ है और गाड़ी फर्स्ट गियर में है। और जैसे ही मैं दरवाज़ा को बंद करता हूँ, यहाँ से देखिएगा, मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ आपको, ये ब्रेक पेडल पे मेरा पाँव है और ये बाहर की ज़मीन है, ये दोनों को देखिएगा। अब ब्रेक से पाँव हटा रहा हूँ मैं, ये देखिए पीछे नहीं हुई और ये थोड़ी देर में पीछे होने लगी। तो ये जो फीचर है ये तीन सेकंड के लिए इंगेज्ड रहता है। एक दो तीन काउंट करेंगे हम इस बार और चेक करने के लिए। देखिएगा बाहर, जैसे ही मैं ब्रेक छोड़ूंगा उसके बाद हम तीन काउंट करेंगे, एक दो तीन। ये देख सकते हैं पीछे होने लगती है गाड़ी। तीन सेकंड के लिए ये Hil Hold Control वाला जो फीचर है वो इंगेज रहता है। ये जो नए नए गाड़ी चलाने वाले होते हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा काम आता है ये फीचर, क्योंकि जब कभी भी वो स्लोप में रहते हैं तो एक तो क्लच पेडल पे पाँव रहता है और दूसरा ब्रेक पेडल पाँव रहता है। जैसे ही पाँव हटाते हैं ब्रेक पेडल से, वैसे ही गाड़ी जो है पीछे होने लगती है, तो उनका कॉन्फिडेंस जो है वो लूज़ हो जाता है। तो उनके लिए ये Hil Hold Control वाला फीचर है वो काफ़ी ज़्यादा काम आने वाला है, क्योंकि ब्रेक से पाँव हटाने के बाद एक्सीलेटर दे, देते साथ क्लच को रिलीज़ करने का भी जो टाइम है वो मिल जाता है, जो बिगनर्स रहते हैं, बिगनर ड्राइवर जो रहते हैं। और देखिए अभी मैंने न्यूट्रल कर दिया है गाड़ी को और अब ये फीचर काम नहीं करेगा। ये देख सकते हैं ब्रेक रिलीज़ कर रहा हूँ, फिर ये तुरंत ही गाड़ी पीछे हो जा रही है, ये देख सकते हैं तुरंत पीछे हो रही है। और जैसे ही मैं फर्स्ट गियर डालता हूँ थोड़ा आगे, यहाँ से ब्रेक पेडल देखिएगा और यहाँ से बाहर की ज़मीन देखिएगा, ये नीचे पाँव में देखिएगा, यहाँ पे इसके नीचे ब्रेक पेडल है और यहाँ पर बाहर की ज़मीन देखिएगा। जैसे ही ब्रेक छोड़ूंगा, एक दो तीन, और ये गाड़ी ने छोड़ दिया। अब देख सकते हैं पीछे हो जाती है कुछ इस तरीके से। तो कुछ इस तरीके से काम करता है ये Hil Hold Control वाला फीचर दोस्तों।
तो दोस्तों ये जो टेस्ट था वो तो हमने गाड़ी के फ्रंट डायरेक्शन में किया था कि फ्रंट साइड जो है चढ़ाई होगा और जो रियर साइड है वो ढलान होगा, स्लोप होगा। तो अब हम गाड़ी को टर्न कर देते हैं और सामने साइड जो है ढलान होगा और पीछे साइड जो है वो चढ़ाई होगा। तो उस समय हम रिवर्स गियर मारेंगे और फर्स्ट गियर भी मारेंगे, तो देखते हैं कौन से गियर में जो Hil Hold Control है वो काम करता है। तो हम गाड़ी को पहले मोड़ लेते हैं जल्दी से।
तो मैंने गाड़ी को मोड़ लिया है, यही चीज़ आपको अब उल्टे गाड़ी को करके दिखाने के लिए देख सकते हैं गाड़ी को मैंने मोड़ लिया है और जिस साइड जो उतराव था, स्लोप था, उस साइड गाड़ी का फ्रंट डायरेक्शन कर दिया है और जिस साइड चढ़ाई था उस साइड गाड़ी का जो रिवर्स डायरेक्शन है मैंने कर दिया है गाड़ी को टर्न। और अब इस कंडीशन में भी हम टेस्ट करते हैं कि Hil Hold Control अभी भी फर्स्ट गियर में काम करेगा या रिवर्स गियर में काम करेगा। तो पहले फर्स्ट गियर इंगेज करता हूँ और ब्रेक पेडल छोड़ता हूँ।
तो गाड़ी आगे ही जा रही है। तो यहाँ पर hill hold control first gear पे काम नहीं कर रहा है। जैसे हमने गाड़ी को इससे पहले टेस्ट किया था, उस समय फर्स्ट गियर पे काम कर रही थी। और अब रिवर्स गियर इंगेज करते हैं और ब्रेक से पाँव हटाता हूँ तो गाड़ी रुकी है दोस्तों। ये देख सकते हैं ब्रेक रिलीज़ हो गया। तो इस चीज़ को मैं आपको और थोड़ा अच्छे से करके दिखाता हूँ। तो ढलान में है गाड़ी और रिवर्स में है गाड़ी और ब्रेक पेडल से पाँव हटाता हूँ और बाहर देखिएगा, एक, दो और ये तीन, और ये गाड़ी चल पड़ी। तो ये चीज़ कुछ ऐसे सिचुएशंस पे काम करता है कि गाड़ी में जो गियर लगा होगा और उसके अपोजिट अगर गाड़ी जाने का कोशिश करेगी तब जो ये हिल होल्ड फीचर है वो इंगेज किया जाएगा। तो उम्मीद है कि आप समझ ही चुके होंगे, नहीं समझ आया होगा तो वीडियो को दो तीन बार देखिएगा, समझ आ जाएगा। तो अगर आज का ये वीडियो आपको समझ आया होगा तो बिल्कुल इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही ऑटोमोबाइल से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ। और बिल्कुल मुझे instagram पर मैसेज करके जो भी आपको क्वेरीज होंगी बिल्कुल पूछ सकते हैं। So that's all for today guys, thanks for watching this video and please do subscribe to my YouTube channel. मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में।